दोस्तों रश्मिका मंधाना की सबसे पहली फिल्म साल 2016 में आई थी। इस फिल्म का नाम था किरिक पार्टी, जो कि कन्नड़ लैंग्वेज में थी। दोस्तों इस फिल्म में रश्मिका मंधाना रक्षित शेट्टी के साथ लीड रोल में थी। दोस्तों इस फिल्म का बजट जहां 4 करोड़ रुपए था, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 50 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2017 में फिल्म आई अंजनी पुत्र, जो कि एक कन्नड़ फिल्म थी। दोस्तों इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ पुनीत राजकुमार लीड रोल में थे। इस फिल्म का बजट जहां 13 करोड़ रुपए थी, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 45 करोड़ रुपए की कमाई की और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। इसके बाद इसी साल फिल्म आई चमक। यह फिल्म एक कन्नड़ फिल्म थी। दोस्तों इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ गणेश लीड रोल में थे। इस फिल्म का बजट 5 करोड़ रुपए था और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 29 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। इसके बाद साल 2018 में रश्मिका मंधाना की फिल्म आई चलो। यह फिल्म तेलुगु लैंग्वेज में थी। इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ नागा शौर्य लीड रोल में थे। दोस्तों इस फिल्म का बजट 3 करोड़ रुपए था, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 24 करोड़ रुपए की कमाई की थी और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2018 में फिल्म आई गीता गोविंदम। यह फिल्म भी तेलुगु लैंग्वेज में थी। दोस्तों इस फिल्म में रश्मिका मंधाना विजय देवरकोंडा के साथ लीड रोल में थी। दोस्तों इस फिल्म का बजट जहां 5 करोड़ रुपए था, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 132 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2018 में ही फिल्म आई देवदास। यह फिल्म भी तेलुगु लैंग्वेज में थी। दोस्तों इस फिल्म में नागार्जुन के साथ रश्मिका मंधाना और natural star Nani lead role में थे। दोस्तों इस फिल्म का बजट जहां 20 करोड़ रुपए था, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 45 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2019 में फिल्म आई यजमाना। यह फिल्म एक कन्नड़ फिल्म थी। दोस्तों इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ दर्शन लीड रोल में थे। इस फिल्म का बजट जहां 15 करोड़ रुपए थी, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 50 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। इसके बाद साल 2019 में ही फिल्म आई डियर कॉमरेड। यह फिल्म तेलुगु लैंग्वेज में थी। दोस्तों इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ विजय देवरकोंडा लीड रोल में थे। इस फिल्म का बजट जहां 20 करोड़ रुपए था, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 37 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2020 में फिल्म आई सरायलेरू निकेवरू। यह फिल्म एक तेलुगु लैंग्वेज की फिल्म थी। इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ महेश बाबू लीड रोल में थे। दोस्तों इस फिल्म की बजट जहां 75 करोड़ रुपए थी, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 260 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2020 में ही फिल्म आई भीष्मा। यह फिल्म भी तेलुगु लैंग्वेज में थी। दोस्तों इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ नितिन लीड रोल में थे। इस फिल्म का बजट जहां 10 करोड़ रुपए थी, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 40 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई।
दोस्तों इसके बाद साल 2021 में फिल्म आई पोगारू। यह एक कन्नड़ फिल्म थी। दोस्तों इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ ध्रुवा सरजा लीड रोल में थे। इस फिल्म का बजट जहां 31 करोड़ रुपए थी, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 45 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। इसके बाद इसी साल फिल्म आई सुल्तान। यह एक तमिल फिल्म थी। दोस्तों इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ कार्ति लीड रोल में थे। इस फिल्म का बजट जहां 35 करोड़ रुपए थी, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 55 करोड़ रुपए की कमाई की थी और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2021 में ही फिल्म आई पुष्पा। इस फिल्म में रश्मिका मंधाना के साथ stylish star Allu Arjun lead role में थे। दोस्तों इस फिल्म का बजट जहां 200 करोड़ रुपए था, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ पैंसठ करोड़ की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2022 में फिल्म आई अड्डावल्लू मीकू जोहारल्लू। इस फिल्म का बजट जहां 15 करोड़ रुपए था, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 7 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2022 में फिल्म आई सीतारामम। यह फिल्म एक तेलुगु फिल्म थी। दोस्तों इस फिल्म में मृणाल ठाकुर, रश्मिका मंधाना और सलमान लीड रोल में थे। दोस्तों इस फिल्म की बजट जहां 30 करोड़ थी, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 90 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों इसके बाद साल 2022 में ही फिल्म आई गुड बाय। इस फिल्म में रश्मिका मंधाना और अमिताभ बच्चन लीड रोल में थे। दोस्तों इस फिल्म का बजट जहां 30 करोड़ रुपए थी, वहीं इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 9 करोड़ रुपए की कमाई की और इसी के साथ यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई।